नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। एक कमेंट्स मैंने रिसीव किया था सर का, सर का नाम मुझे याद नहीं है। उनकी ये क्वेरी थी, अपने इनवाइसेस पे वो जीएसटी परसेंटेज वाइज का कॉलम ऐड करना चाहते हैं तो कैसे करें। तो चलिए आज हम डिस्कस करते हैं कि कैसे हमें अपने इनवाइसेस पे, चाहे वो सेल का इनवाइस हो या फिर परचेस का इनवाइस हो, अगर आप अपने इनवाइसेस पे परसेंटेज वाइज जीएसटी का कॉलम ऐड करना चाहते हैं तो कैसे आप कर सकते हैं। चलिए वो मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकली एंड विथ एग्जांपल करके बताने वाली हूँ। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूवर हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए एंड जितना हो सकता है उतना मेरे चैनल को आप शेयर कीजिए। आप मेरे चैनल को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने अराउंड पीपल में एंड उन सभी लोगों को शेयर कर सकते हैं जो Tally Prime का वर्क सीखना चाहते हैं एंड अकाउंट्स का वर्क सीखने में इंटरेस्टेड हैं, उन सभी लोगों को आप मेरे चैनल को शेयर कर सकते हैं। साथ ही वीडियो के राइट हैंड साइड पे एक छोटा सा रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आपको शो होगा, उसको प्रेस करके, उसको हिट करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड मुझे सपोर्ट कीजिए। Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, डेफिनेटली उसका सोल्यूशन एंड रिप्लाई मैं आपको दूंगी। तो चलिए देखते हैं अपने इनवाइसेस में हमें कैसे GST tax rate wise percentage wise का जो कॉलम है वो कैसे ऐड करना है। चलिए Tally Prime ओपन कर लेते हैं। अब यहीं से डीएसएस प्रेस करके कोई भी एक सेल इनवाइस ओपन करके मैं आपको शो कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने अभी कॉन्फ़िगरेशन नहीं किया है तो ये इनवाइस कैसा शो होगा वो मैं आपको शो करूँगी। देखिए प्रिंट पे क्लिक करेंगे एंड then current पे, उसके बाद देखिए प्रीव्यू पे क्लिक करके मैं आपको शो कर रही हूँ कि अभी ये इनवाइस कैसा शो हो रहा है। तो यहीं से एफ फोर प्रेस कर दिया है मैंने। अब देखिए इनवाइस जूम हो चुका है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे description of goods, HSN, quantity, rate, discount percentage wise and total amount. अभी ये कॉलम्स यहाँ पे शो हो रहे हैं। जीएसटी परसेंटेज वाइज कॉलम यहाँ पे अभी हमें शो नहीं हो रहा है, तो उसके लिए हमें कुछ सेटिंग करनी होगी, कुछ कॉन्फ़िगरेशन करना होगा। तो यहीं से हम स्केप प्रेस करेंगे एंड बैक जाएंगे एंड यहाँ पे देखिए कॉन्फ़िगर का ऑप्शन आपको शो हो रहा है। यहाँ पे आप एंटर प्रेस कर लीजिए। शो मोर पे आपको एंटर प्रेस कर देना है तो सारे ऑप्शंस जो है वो आपको शो होने लगेंगे, विजिबल होंगे। उसके बाद देखिए स्टेचुरी डिटेल्स के अंडर में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन शो होगा, show GST rate in percentage wise. तो ये ऑप्शन अभी फ़िलहाल नो है, इसको आपको यस प्रेस करके एंड सेव कर लेना है। अब देखिए अब हम प्रीव्यू पे अगेन क्लिक करेंगे, प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं एंड एफ फोर प्रेस कर लेते हैं। हमारा इनवाइस यहाँ पे जूम हो चुका है। अब आप यहाँ पे देखेंगे डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स शो हो रहा है। उसके नेक्स्ट में आपको शो हो रहा है एच एस एन वाला कॉलम एंड जस्ट उसी के नेक्स्ट में जीएसटी रेट परसेंटेज वाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं। हमने जो इनवाइस बनाया है फाइव फाइव परसेंट का जो गुड्स है उसका इनवाइस बनाया है, तो जो कॉलम है आपको यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ पे हमने उस कॉलम को इनेबल कर लिया है। कैसे इनेबल करना है मैंने आपको बताया। कॉन्फ़िगर पे क्लिक करके एंड then show मोर पे क्लिक करना है। उसके बाद स्टेचुरी डिटेल्स के नीचे आपको एक show GST column percentage wise उस ऑप्शन को आप येस कर देंगे तो यहाँ पे आपका जो है प्रिंट में शो होगा, आपके इनवाइस में GST rate percentage wise show होगा। इसमें हमने जो इनवाइस बनाया है उसमें सारे जो प्रोडक्ट है वो फाइव परसेंट के हैं, इसलिए फाइव परसेंट शो हो रहा है। तो चलिए मैं एक और इनवाइस आपको यहाँ पे एंटर करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे हम एक एंटर कर लेते हैं इनवाइस। यहाँ पे हमें पार्टी का जो नेम है वो सेलेक्ट कर लेना है, जिस पार्टी के लिए आप सेल इनवाइस को जनरेट कर रहे हैं, बना रहे हैं। एंड इसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है प्रोडक्ट का नेम, जिस भी प्रोडक्ट का आप यहाँ पे बिल बना रहे हैं। तो मैं यहाँ पे राइस सेलेक्ट कर रही हूँ जिसपे कि फाइव परसेंट टैक्स है। एंड सेकेंड प्रोडक्ट में डिफरेंट टैक्स रेट का सेलेक्ट कर रही हूँ, सो that मैं आपको इसका इम्पैक्ट शो करूँ कि जीएसटी कॉलम में डिफरेंट डिफरेंट टैक्स रेट कैसे शो होगा आपको। अब उसके बाद देखिए इसके ऊपर हम टैक्स अप्लाई कर लेंगे। अगर हमारी पार्टी लोकल है तो लोकल टैक्स अप्लाई कीजिए, इंटर स्टेट है तो आईजीएसटी अप्लाई कीजिए। उसके बाद हम प्रिंट पे क्लिक करेंगे, करेंट पे क्लिक करेंगे एंड प्रीव्यू पे क्लिक करके हम इसका प्रीव्यू देख लेते हैं। अब यहाँ देखिए यहीं से एफ फोर प्रेस करके आप अपने इनवाइस को जूम कर लीजिए। अब यहाँ आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स में दो प्रोडक्ट हमें शो हो रहे हैं, HSN code and GST rates में देखिए आपको यहाँ पे GST rates and quantity rate सारा यहाँ पे शो हो रहा है आपको। सबसे पहला देखिए राइस पे फाइव परसेंट टैक्स अप्लाई था, इसलिए इस पे फाइव परसेंट टैक्स आपको शो हो रहा है। सेकेंड वाला जो प्रोडक्ट है हमारा एटीन परसेंट का है, इसलिए आपको जीएसटी रेट्स वाले कॉलम में एटीन परसेंट शो हो रहा है। तो इस टाइप से अगर आप सिंगल सेम इनवाइस में मल्टीपल जीएसटी टैक्स रेट वाला इनवाइस बनाते हैं तो जीएसटी रेट्स के कॉलम में five percent, eighteen percent, twenty eight percent, twelve percent इस टाइप से आपको जीएसटी रेट वाले कॉलम में आपने जितने भी परसेंटेज वाले गुड्स के बिल बनाए हैं वो आपको यहाँ पे परसेंटेज शो होंगे। तो इसका यही बेनिफिट होता है GST rate percentage wise column का। हम यहाँ पे अपने इनवाइस में देख सकते हैं किस आइटम पे किस गुड्स पे हमारा कितना परसेंटेज टैक्स अप्लाई है। सो इस टाइप से आप अपने इनवाइस पे जीएसटी परसेंटेज वाइज कॉलम को इनेबल कर सकते हैं, प्रिंट ले सकते हैं।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं अपने अकाउंट्स एंड टैली से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप चाहें तो उन सारे वीडियोस को वॉच आउट कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. मैंने अपने चैनल पे प्लेलिस्ट भी बना लिया है, प्लेलिस्ट भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी, तो आप प्लेलिस्ट भी वॉच आउट कर सकते हैं। देखिए प्लेलिस्ट क्या होता है इन शॉर्ट में मैं आपको बता देती हूँ। किसी भी एक पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड जितने भी वीडियोस मैंने बनाए हैं उन सारे वीडियोस को मर्ज करके मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, तो प्लेलिस्ट आप जाके वॉच आउट कर सकते हैं। Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड छोटे से छोटे एंड बड़े से बड़े हर टॉपिक्स को कवर करने की मैंने अपने वीडियोस में कोशिश की है, स्टिल कर रही हूँ एंड इन फ्यूचर में भी मैं करती रहूँगी। बस आप सभी लोग का साथ एंड आप सभी लोग का सपोर्ट मुझे चाहिए। I wish ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम करते हुए जाइएगा, मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and keep watching my videos.